हेलो दोस्तों आपका मेरे चैनल पर स्वागत है अगर आप मेरे चैनल पर पहली वार आएं तो सर्क्राइट करें यह स्वाटर मैंने पहले से बना रखा है अब मैं आपको इसकी डिजान डालनी बता रही हूं यह जैन स्वाटर है आईए मैं आपको डिजान समझाती हूं कैसे किस तरह से मैंने यह डिजान डाली है एक फंदा मैंने यह उल्टा लिया है और यह धाका ऐसे उपर उतारा है दाका डालके यह हमने गांड बना लिया है यह हमने एक बुनाएं और एक उतार दिया है इस तरह से वीडियो बने के उल्टी सलाई पर सारी उल्टी ही उतार देनी है उसमें कुछ निकनना है और यह मैंने पहले से बॉडर बना के रखा है अब मैं इसकी डिजान डालने आपको बताती हूं स्वाट पर हमने ऐसे बुन लिया और यह वाला फंदा हमने ऐसे धागा इसमें हमने ऐसे डाला है और इस वाले फंदे को हमने उल्टा बुन लिया है फिर हम धागा लेंगे और इसको ऐसे बुनेंगे नहीं उतार लेना है यह हमने यह वाले धागे को एक बुनना है और एक उतारना पर इस पर धागा ऐसे डालो और उताल लेना है फिर ये बुन लेना है ऐसे हम पूरी सलाई कंप्लीट करेंगे पूरी रो एक बुन ना है और एक फंदा डालके उताल लेना है ये हम पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट करेंगे ऐसी बनाते चले जाएंगे यह बहुत सुन्दर लगता है जैन स्वाटर में सिंपल सड्यान है एक सलाई का पल देखने में बहुत सुन्दर लगता है एक डालना है और एक उतार वो कर लेना है बुन लेना है ऐसी यह हमने फंदा ऐसे लिया और ऐसे डाला और यह हमने बुन लिया दूसरा वाला ये फंदा हम लेंगे ये वाला फंदा हमने बुन लखाये उल्टा और ये वाला फंदा हम लेंगे इस पे हम धागड ऐसे डालेंगे और उताल ले ना है बुन ना नहीं है और इस वाले फंदे को हम बुन लेंगे ये हम धागड ऐसे डालेंगे और उताल लिया और ये हमने ब पूरी सलाई कमपिलिट होगई और हम पीछे की सलाई दों बनाएंगे यह बना है इसको ने उसी सा Kingston ृता रख दा तो हम शार ने, और यह जो एक गांट बना रखी तो हम इसको भी उतार लेंगे और इन दोनों फंदों को जैसे हमने यह डाले थे यह हम सबको उल्टा-उल्टा अब बनाते चले जाएंगे यह पूरी रो हम ऐसे उतार देंगे सबको बुन देंगे जो हमने इस वार उतारा है वो वैसे करेंगे अगली बार ली सलाई पर फिर बताएंगे हम आपको यह पूरी रो हम ऐसे उतारेंगे सबको ये हमने पहले इस पे डाली थी ये हमने इस पे ये डाली थी अब हम इसकी गांट बना देंगे उल्टा फंदा ये पहला तो उतान नहीं है फिर दूसरे पे हमने गांट बना दी थी और ये वाले पे हमने वो गांट बनाई थी तो अब हम गांट वाले को ऐसे डाल के और उताल लेंगे और ये वाले फंदे पे हम गांट बना देंगे ये इस पे हमने पहले गांट बनाई थी अब इस पे हम डिजान ऐसे डालेंगे ऐसे ही सुरू में देख लो और फिर ये कर लो इस पे हमने पहले कांट बना रखिए तो ये अब इस वार हमें ये वाले पे उतारना है एक छोड़ की ऐसी ही हम बनाएंगे इसको पूरी सलाई को कम्प्लीट एक पे डालेंगे एक को उल्टा बनाएंगे एक पे हम धागा ऐसे डालेंगे और एक को उल्टा बनाएंगे पूरी सलाई हम इसी तरह से कम्प्लीट करेंगे छोटा छोटा डिजाने बहुत सुन्दा लगता है यह जैन स्वाटन में इसी तरह से पूरा एक पे हम डालते हैं और एक पे उतारते हैं यह हमने उल्टा बना लिया तो अब हम यह धागा दीखने लगता है यह धागा यह से हमें पता पढ़ जाती है ऐसे करके डालेंगे और इस वाले फंदे को हम उल्टा बनाएंगे एक पे यह हमने उल्टा बना लिया है तो अब हमें इस पे डालना है फिर दूसरे फंदे को हम उल्टा ही बनाएंगे फिर हम इस पर डाल देंगे एक ये उल्टा है और इस पर डाला है अब हम इसको उल्टा ही बनाएंगे और इस पर हम धागा डाल दिया इसको हमने उल्टा ही बनाया एक छोड़के एक हमें उताना है ऐसे करके फंदा डालके और एक उल्टाई ही बना लेना है यह देखो ऐसे ही हम पूरी सलाई को कंप्लीट करेंगे यह हमने धागा डाला और इस वाले फंदे को हम उतारे उल्टा बनाएंगे और यह वाले फंदे पर हमने धागा डाला और यह हमने उतार लिया और यह हमने ऐसे डाला और यह हमने उल्टे बना लिये दो फंदे अब हम आगे उल्टी पे उल्टी सलाई पे क्या करना है हमें उल्टा ही उल्टा बना देना है यह हमने धागार जो डाल लखा इसको इन दो का एक कर देना है ऐसे सबको हम उल्टाई बनाते चले जाएंगे इधर इसमें कुछ नहीं करना है धागा नहीं पलटना किधर भी अब सबको हम पूरी सलाई को हम ऐसे ही उल्टी बनाते चले जाएंगे छोटा सा और सिंपल सा डिजान है आसानी सी डल जाता है और बहुत सुन्दर डिजान लगता है जैन स्वाटर में आजकल बड़े बड़े डिजान तो काम अच्छा लगते हैं छोटे छोटे बहुत सुन्दर डिजान लगते हैं पूरी सलाई हमें ऐसे ही कम्पलीट कर देनी है बस एक बुनना है और एक उतालना है धागा डालके बुनना नहीं है वो आप मेरे चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें कमेंड करें नहीं नहीं वीडियो देखने के लिए कमेंड करें ये देखो ऐसे आता चला जाएगा ये अभी मैं और बना के दिखाती हूँ आपको ये हब हमनी हाँ से फिर चेक करेंगे क्योंकि ये हमने उल्टा बनाया था अब के इस वाले फंदे पे हम डालेंगे पिछली बार हमने ये उल्टा बनाया था अब के ये यह ही से सुरु होता है पहला उतारने कवाद यह हमने उतार लिया एचे और यह वाला फंद हमने पहले उतारा था तो हम तीसरे फंदे पर डालेंगे अपके और इसको हम फंद डाला ऐसे उतार लिया यह ऐसे दिखने लग जाता है तो आपको यूँ आसानी से पता पड़ जाएगा वैसे तुम्हें बताई रही हूँ आपको ध्यान से देखो यह हमने ऐसे धागा डाला और यह वाला फंदा हमने पुल लिया यह हमने ऐसे डाला एक छोड़के एक मलब डालते चले जाना है एक वार को यहां पर दो गाठे आएंगी और एक वार यह हमारे स्वाटर की डिजाइन की इस तरह की यह हमारे स्वाटर की इस तरह से आया है यह उबर के आप डालिए इसे जैन स्वाटर में जैन स्वाटर में डालें बच्चों के में डालें किसी में डालें तो अच्छा लगा जैन स्वाटर में ज्यादे अच्छा उबर के आता आपको कुछ समझ में नहीं आया हो तो कमेंट बोटन में लिखें एक उताना है और एक बुनना है इस तरह से बनाए यह आपको वीडियो पसंद आई हो सेर करें लाइक करें सब्क्राइक करें थैंक यू